Shree Shivay नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। गुरुजी Prdeep Mishra ji के ऐसे जो उपाय जो आपके भाग्य बदल सकते हैं, खासतौर पर आपके बच्चे और आपके पति आपके बिल्कुल नहीं सुनते, गुस्सैल हैं, चिड़चिड़ स्वभाव है, गलत संगत, शराब, मीट मांस का सेवन करते हैं और भगवान की भक्ति में बिल्कुल मन नहीं लगाते और उनका भाग्य भी उनका साथ नहीं देता, नौकरी, व्यापार, रोजगार उनका कुछ नहीं हो रहा है। तो आप सभी को क्या करना है कि सरल से कार्य करने हैं। आप इन उपायों को प्रदोष के दिन भी कर सकते हैं, सोमवार के दिन कर सकते हैं, जब भी मासिक शिवरात्रि आए तब भी कर सकते हैं, या जब भी विशेष तिथियाँ आपको लगा कि आज मेरे पास समय है, आज मैं महादेव के लिए समर्पित हूँ, तो उस दिन ही इन उपायों को कर दीजिएगा, निश्चित ही आपको लाभ होगा। आप सभी को यह भी बात मैं बताते हुए चलूं कि यह उपाय बहुत सरल है, जिसे आप चलते फिरते बड़ी आसानी से कर लेंगे। तो आप सभी सबसे पहले उपाय जो है सर्वप्रथम यह जान लीजिए जो काफ़ी सरल है। उपाय इस तरह से है, शंभेश्वर महादेव का नाम लेते हुए आप सभी को काले तिल लेने हैं। काले तिल जो है शनि राहु संबंधी और पितृदोष संबंधी सभी परेशानियों को दूर करने में सहायक होते हैं। आप सभी को शंभेश्वर महादेव का नाम लेकर और एक लोटा जल लेकर चले जाना है महादेव के मंदिर में। सबसे पहले हमेशा जब भी पूजा करें पूर्व या उत्तर दिशा की ओर अपना मुख करें, आसन का चुनाव करें और दीप प्रज्वलित कर लें। और साथ ही आप सभी को सबसे पहले क्या करना है, शंभेश्वर महादेव का ध्यान करते हुए अपने पति और जिसके लिए भी कर रहे हैं उनका स्मरण करते हुए, ध्यान करते हुए कि उनकी पीड़ा कष्ट सब मिट जाए, आप सभी को काले तिल जो है शंभेश्वर महादेव का नाम लेकर शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देने हैं, चढ़ा देने हैं पूर्ण रूप से। काले तिल आप एक मुट्ठी में भी ले सकते हैं, उससे कम ज़्यादा भी ले सकते हैं, आपकी इच्छा है। उसके पश्चात समर्पित कर देने के बाद आप सभी को एक जल का लोटा भी समर्पित करना है। समर्पित कर देने के पश्चात आप सभी को क्या करना है, Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का वहाँ पर बैठकर जाप करना है, प्रार्थना करनी है। उसके पश्चात आप सभी को शिवलिंग पर जो चढ़ाए हुए आपके तिल है ना, काले तिल, उन्हें जो है थोड़ा सा उठा लेना है, वहाँ पर से बिन लेना है। शिवलिंग पर चढ़े हुए यह काले तिल अभिमंत्रित हैं, महादेव से स्पर्श होकर पवित्र हो गए हैं, तो इन्हें उठा लीजिए और एक कटोरी में रखकर घर पर ले आइए। घर पर लाकर इन्हें आप चाहें तो मिक्सी में पीस लीजिए, नहीं तो साधारण सरल तरीके से जो भी चीज़ आपके बच्चे लोग या जो है आपके पति लोग खाते हैं उसमें इसे मिला दीजिए। शंभेश्वर महादेव उनकी बुद्धि को स्थिर कर देगा और उनके रोग दोष कष्ट को भी मिटा मिटा देगा।
उपाय कैसे करना है, ध्यान से सुनिए।
है और एक छोटा सा रुमाल के बराबर काला जो है लाल छोटा सा कपड़ा ले लेना है। लाल कपड़े में रुमाल भी ले सकते हैं, धुला हुआ कोई सा भी हो, नया नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, साफ स्वच्छ पुराना भी ले सकते हैं, बस वह धुला हुआ होने चाहिए। अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेते हुए काले तिल और पाँच लौंग और पाँच काली मिर्च इस लाल कपड़े के अंदर आपको डालने हैं, ठीक है। दोबारा से बता देती हूँ, अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेना है, लाल छोटा सा टुकड़ा कपड़े का लेना है, पाँच काली मिर्च और पाँच लौंग जो है उस कपड़े के अंदर रख देने हैं, उसे मौली से बांध देना है। अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेते हुए Shree Shivay नमस्तुभ्यम महामंत्र का जाप करते हुए आप सभी को इसे लेकर चले जाना है हनुमान जी के मंदिर में। हनुमान जी का मंदिर, हनुमान जी जो है बालाजी महाराज, वह महादेव के ही स्वरूप जाने जाते हैं, आप सभी जानते होंगे। उनके मंदिर में आप एक दीप प्रज्वलित करें और छोटी सी जो यह लाल पोटली है उन्हें आपको हनुमान जी महाराज के चरणों में जो आपने काली मिर्च और लौंग से बनाई है इसे समर्पित कर देना है। Shree Shivay नमस्तुभ्यम महामंत्र का जाप करना है। हनुमान जी से प्रार्थना करनी है कि अवधूतेश्वर महादेव, हे बालाजी महाराज, मेरे बच्चे को सद्बुद्धि देना, उसके रोग दोष काट देना और उसकी कष्ट मिटा देना, और वह गलत संगत मीठ मांस का सेवन करता है या जो भी दुर्व्यवहार करता है, आपके मुंह में लगता है, बात नहीं मानता, मोबाइल देखता है, सभी चीज़ों की परेशानियों का स्मरण करते हुए प्रार्थना करनी है। उसके पश्चात जो आप छोटी सी पोटली बनाकर लगे लेकर गए हैं लौंग और काली मिर्च की, वह उठाकर घर ले आना है। घर लाकर आप सभी को थोड़ा सा पानी उबाल लेना है। पानी उबालने के पश्चात यह सारी चीज़ें उसमें डाल देनी है। यह काढ़े के स्वरूप में आपको प्राप्त हो जाएगी। प्राप्त हो जाने के पश्चात आप सभी को क्या करना है, या तो जो बच्चे और पति हैं उनके आटे में जब आटा गूंदेंगे तो उसमें मिला देंगे, नहीं तो आप सब्जी में मिला सकते हैं, दाल इत्यादि में भी जो भी आपको चीज़ लगे कि वह चुपचाप से खा लें, उसमें आप विश्वास के साथ मिला दीजिए। आपके कहे अनुसार आपके पति बच्चे कार्य करने लगेंगे, उनकी बुद्धि सही हो जाएगी और उन्हें दुख बीमारी से भी मुक्ति मिल जाएगी। करके देखिएगा, निश्चित ही लाभ मिलेगा। यह हो गए दो उपाय। बात कर लेते हैं तीसरे उपाय की। तीसरा उपाय भी बहुत सरल है, जो आप किसी भी पवित्र विशेष तिथियों में कर सकते हैं, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। नाम और गोत्र बोलना है जिसके लिए भी यह कार्य कर रहे हैं। नाम गोत्र जरूर से ध्यान कीजिएगा, जो भी उपाय करें। एक कटोरी में थोड़ा सा चावल भिगा लीजिए और उसके अंदर डाल दीजिए जो है चंदन। अब चंदन सहित या तो आप पीस लीजिए या जो है पहले चावल पीस लीजिए और फिर बाद में उसमें मिला दीजिए चंदन। मिलाने के पश्चात पेस्ट सा तैयार हो जाएगा। लेकर चले जाइए महादेव के मंदिर में। वहाँ पर बैठकर एक दीपक लगाएं गोल बत्ती का, घी का। महादेव का विधि विधान से जो भी आप सरलतम तरीके से पूजन करते हैं उसके लिए तैयार करें खुद को। उसके पश्चात जो है आपने जो चावल और चंदन का जो पेस्ट बना रखा है, अपने बच्चे का नाम गोत्र बोलते हुए अगर उसके लिए कर रहे हैं तो महादेव के शिवलिंग का लेपन कर दीजिए, नहीं तो अपने पति का नाम गोत्र बोलकर उनके नाम का लेपन कर दीजिए। उसके पश्चात जो है आप चाहें तो जो शिवलिंग है उसके ऊपर त्रिशूल की आकृति बना सकते हैं, आप चाहें तो त्रिपुंड बना सकते हैं। कुल मिलाकर आपको चावल और जो यह चंदन है उसके पेस्ट से श्रृंगार करना है। श्रृंगार करने के पश्चात आप सभी को थोड़ी सी मात्रा, अर्थात जब वह श्रृंगार हो जाएगा तो थोड़ी सी मात्रा उठाकर कटोरी में उसी समय रख लेना है। महादेव से प्रार्थना करना है कि महादेव, मैंने अपनी इस कामना सिद्धि के लिए मेरे पति, मेरे बच्चे मेरे वश में हो जाए, उनके भाग्योदय हो, उनके प्रतियोगी परीक्षा एक दो नंबर से चूक जाती है, जो भी परेशानी होती है, सभी चीज़ों का स्मरण ध्यान करते हुए आप सभी को अपनी पीड़ा बाधा कहनी है और थोड़ा सा मात्रा शिवलिंग पर चढ़ा हुआ जो चावल और चंदन का पेस्ट है उसे कटोरी में उठाकर घर ले आना है और थोड़ा थोड़ा जो है इसमें जल मिलाकर आप सभी को अपने बच्चे के या पति के मस्तक पर तिलक लगाने से उनके कष्ट कट जाएंगे। अगर वह तिलक नहीं लगाने देते हैं तो आप सभी क्या करें, जहाँ पर बच्चा रोज पढ़ाई करता है या अधिकतर समय सोता है उस स्थान पर आप सभी को इस चंदन की और जो चावल का पेस्ट आप लाए हैं ना शिवलिंग से उठाकर, उसका रोज जो है एक एक तिलक के स्वरूप में लगा देना है। इससे धीरे धीरे मति विपरीत हो रही है वह सही दिशा में आ जाएगी और रोग दोष कष्ट से भी मुक्ति मिल जाएगी। यह हो गए तीन सरल से उपाय आपको जो कि करना है जरूर से। एक साथ ही गुरुजी कहते हैं अवधूतेश्वर महादेव के नाम से अगर जल शिवलिंग पर चढ़ा लिया जाए और उस जल को जो है लास्ट में बहता हुआ आपको प्राप्त हो तो उसे लाकर अगर नहाने के पानी में बच्चे या पति के डाल दिया जाए तो उस बच्चे के जो है भाग्योदय होते हैं। अवधूतेश्वर महादेव उसकी बुद्धि अगर गलत दिशा में हो रही है तो उसे सही करते हैं और उसके जीवन में भक्ति का संचार करते हैं। इस तरह से यह सरल से पांच उपाय थे, एक कर लीजिएगा, निश्चित ही पवित्र तिथियों में आपको लाभ प्राप्त होने वाला है। वीडियो उपयोगी रहा हो तो हर हर महादेव जरूर से लिखे। राधे राधे।